वहीं चत्रिसगर के रायपुर से इस वक्त की बड़ी और रहें जानकारी आपको बता रहे हैं भारत माता चौक में भीशन आग लगी है बता दे कि ट्रांसफॉर्मर में शौट सर्किट से आग लगी है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सब डिवीजन दफ्तर में ये बीशन आग लगी है ये बड़ी और रहें जानकारी इस वक्त की रायपुर से सामने आ रहे है जहां ट्रांसफॉर्मर में शौट सर्किट हो गया जिसके चलते भारत माता चौक में ये बीशन आग लगी है ये बड़ी खबर रायपुर से आपको बता रहे हैं जहां पर इस ट्रांस्फॉर्मर में शॉर्ट सर्किट होने की वज़ा से आग लगी है, ये बड़ी खबर सामने आ रही है सब्डिवीजन दफ्तर में ये भीशन आग लगी है, ये बड़ी और रहम जानकारी आपको बता रहे हैं सब्डिवीजन दफ्तर में ये भीशन आग लगी है, ये बड़ी और रहम जानकारी आपको बता रहे हैं भारत माता चौक में ये भीशन आग लगी है, बता दे कि ट्रास्फॉर्मर में शॉर्ट सर्किट होने की वज़ा से ये आग लगी है सब्डिवीजन दफ्तर में ये भीशन आग लगती हुई नसरारी है, ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं भारत माता चौक में ये भीशन आग लगी है, बता दे कि ट्रास्फॉर्मर में शॉर्ट सर्किट होने की वज़ा से ये आग लगी है, दमकल की गाडियां वहां मौके पर मौजूद हैं और आग बुजाने का प्रयास लगतार किया जा रहा है, वहीं आसपास के इलाकों में अप्रा तफ्री का महौल देखने को भी मिल रहा है, ये 30 सीधी तस्वीरे आपको रायपूर से दिखा रहे हैं, बिजली विभाक के दफ्तर में ये बीशन आग लगी है, तस्वीरों में आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि किस करीके से आग ने विक्राल रूप धारण कर अब लगातार प्रयास किया जा रहा है आग को भुजाने का, ये तस्वीरे आप देख सकते हैं, ये रायपूर की सब डिवीशन दफ्तर की तस्वीरे हैं, जहां पर ये आग लगती हुई नजब आ रही है, इस वक्त दमकल की छे गाडिया मौकी पर मौजूद हैं और आग गुजाने का प्रयास लगातार किया जा रहा है